हाई गाईज मेरे नामे प्यूज बतरा और मैं आपका आटो टेक वर्क्स में स्वागत करता हूँ आज के वीडियो में हम समझेंगे कम्प्रेशन रिश्यो तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों बहुत से लोगों को डाउट होता है कि कम्प्रेशन रिश्यो क्या होता है हम किसी से भी यह कोशन बूचते हैं कि वाट इस कम्प्रेशन रिश्यो तो हमें एक कॉमन अंसर आता है compression ratio is the ratio of volume at BDC to the volume at TDC क्या है volume at BDC और volume at TDC volume at BDC मतलब cylinder का volume और combustion chamber का volume जब cylinder bottom dead जब piston bottom dead center पे होता है volume at TDC मतलब combustion chamber का volume जब piston top dead center पे होता है आप मानली जी एक cylinder है जिसका volume 900 cm3 है और उसकी combustion chamber का volume है 100 cm3 total volume हो गया 1000 cm3 जब piston bottom dead center पे होगा तो उसका volume होगा 1000 cm3 जब piston top dead center पे reciprocate होके चले जाएगा तब उसका volume होगा 100 cm3 इसका ratio निकाला जाया तो ratio आएगा 1000 is to 100 इसको simplify करें तो ratio आएगा 10 is to 1 यही है compression ratio compression ratio जितना ज्यादा होगा उतना ही ज्यादा engine powerful होगा compression ratio ज्यादा होना मतलब fuel और air का जो mixture inlets inlet wall से आया है उसमें से maximum power power mechanical energy mechanical power output निकालना एक्स्रेक्ट करना कम compression ratio होना मतलब कम power extract होना अगर किसी engine का compression ratio ज्यादा है और अगर हम उसमें low rating वाला octane number वाला fuel use कर रहे हैं तो इसमें problems engine में problems start हो जाएंगी एक problem है engine knocking जो गाड़ी के engine को completely destruct कर सकता है इसको देखते हुए high compression ratio वाली engines में high octane number वाला fuel use करते किया जाता है शुक्रिया दोस्तों वीडियो देखने के लिए अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो like कीजिए share कीजिए अगर आपको कोई भी doubt हो या कोई अगर आप topic संबना चाते हो तो comment कीजिए नीचे comment box में और मेरे चैनल को subscribe कीजिए मेरे से जुड़े रही है शुक्रिया दोस्तों